सोमवार की अष्टमी के उपाय। कथा के दौरान पंडित जी ने बताया कि सोमवार की अष्टमी जो 27 फरवरी को है, उसका विशेष महत्व होता है, क्योंकि सोमवार की अष्टमी होती है शिव पार्वती के मिलन का दिन। पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा सोमवार की अष्टमी जो 27 फरवरी को है, उसके लिए विशेष उपाय बताया है। सबसे पहले आपको शिव मंदिर सात लौंग लेकर के जाना है। सात लौंग लेकर शिवलिंग के माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर सात लौंग अर्पित करके थोड़ी देर बाद उन्हें अपने साथ घर पर लेकर आ जाना है। यदि किसी के सर दर्द की समस्या हो या थोड़ा बहुत सर दर्द हो रहा हो तो उसके लिए यह विशेष उपाय है। आपको लौंग घर लाने के बाद घर के जिस भी सदस्य का सर संबंधित तकलीफ हो तो उसे सुबह उठते ही बिना कुछ खाए पिए इन लौंग को चबा चबा कर ग्रहण करना है। पंडित प्रदीप जी ने बताया कि सोमवार की अष्टमी के द्वारा किया गया यह उपाय सबसे असरदार है, तो जिस भी भक्त का सिर संबंधी समस्या हो तो यह उपाय जरूर करें। भगवान भोलेनाथ आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण करेंगे। ओम नमो शिवाय। ऐसे ही उपाय जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करें आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।